अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Brijkanya को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और साथ में ही घंटी के निशान को दबाएँ।
दोस्तों, हमारे धर्म शास्त्रों में नियमित रूप से पूजा करना अनिवार्य बताया गया है। हमारे धर्म ग्रंथों में देवताओं के पूजन से संबंधित बहुत सी ज़रूरी बातें बताई गई हैं। ये बातें बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज हम आपको पूजा से जुड़ी यही ज़रूरी बातें बता रहे हैं। गंगा जल, तुलसी, बिल्व पत्र और कमल के फूल कभी भी बासी नहीं होते हैं। इन चीज़ों का प्रयोग पूजा में कभी भी किया जा सकता है। सूर्य, गणेश, शिव, दुर्गा और विष्णु भगवान को पंचदेव की उपाधि प्राप्त है, इसलिए किसी भी शुभ कार्य की शुरुआत में इनकी पूजा करनी चाहिए। शिव जी की पूजा में केतकी के फूलों का प्रयोग कभी भी नहीं करना चाहिए। इसके पीछे एक पुरानी कथा है, हमने इसके लिए एक वीडियो बनाया है। अगर आप ये कथा के बारे में जानना चाहते हैं, अगर आप जानना चाहते हैं कि भगवान शिव को केतकी के फूल क्यों नहीं चढ़ाए जाते, तो आप हमें कमेंट्स में बताइए, वहां हम आपको उस वीडियो का लिंक देंगे। इसके अलावा सूर्य पूजा में अगस्त्य के फूलों का प्रयोग वर्जित होता है। हमारे धर्म शास्त्रों में बताया गया है कि अगर आप बिना नहाए फूल या तुलसी के पत्तों को तोड़कर पूजा में इस्तेमाल करते हैं तो आपकी पूजा कभी पूरी नहीं होती है। पूजा में घी के दिए को बाईं ओर और तेल के दिए को हमेशा अपनी दाईं ओर जलाना चाहिए। आमतौर पर सभी हिंदू परिवारों में घर में एक छोटा सा मंदिर जरूर होता है जहां पूजा की जगह होती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि घर परिवार में खुशहाली पाने के लिए किस हिस्से में मंदिर होना चाहिए? वास्तु के हिसाब से घर में पूजा का स्थान पूर्व दिशा, उत्तर दिशा या उत्तर पूर्व दिशा शुभ मानी गई है। दक्षिण या पश्चिम की दिशा में पूजा का स्थान अशुभ फलों का कारण बन सकता है। कई घरों में देखा जाता है कि लोग दो जगह पूजा का स्थान बना लेते हैं। अलग-अलग स्थानों पर भी देवी देवताओं के चित्र लगाना सही नहीं माना जाता। घर में एक ही पूजा घर होना चाहिए। मंदिर के आसपास शौचालय नहीं होना चाहिए। साथ ही मंदिर को रसोई घर में बनाना भी वास्तु के हिसाब से उचित नहीं माना जाता। सीढ़ियों के नीचे या फिर तहखाने में भूल कर भी मंदिर ना बनवाएं। ऐसा करने से पूजा अर्चना का फल नहीं मिलता। वास्तुशास्त्र में कहा गया है कि पूजा के समय व्यक्ति का चेहरा पूर्व या उत्तर की ओर होना चाहिए। अगर बैठकर पूजा करनी हो तो पूजा घर को फर्श से ऊंचा रखें, साथ ही जमीन पर खड़े या बैठकर पूजा ना करें। हमेशा पूजा करने से पहले आसन बिछाएं।
घर में जहाँ पर मंदिर बना हो, ध्यान रखें कि उस ओर पैर करके नहीं सोना चाहिए। हिंदू धर्म में पूजा पाठ से जुड़े सामानों व रिवाजों का बहुत महत्व है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनके बिना पूजा अधूरी मानी जाती है। तो आइए जानते हैं कुछ ऐसी ही चीज़ों के बारे में जो अगर पूजा में नहीं हो तो पूजा का कोई असर आपको नहीं मिलता है, पूजा का कोई पुण्य फल आपको प्राप्त नहीं होता। आचमनी, छोटे से तांबे के लोटे में जल भरकर उसमें तुलसी डालकर हमेशा पूजा की जगह पर रखा जाता है। ये जल आचमन का जल कहलाता है। इस जल को तीन बार पिया जाता है। इससे पूजा का दुगना फल मिलता है। अगली वस्तु है पंचामृत। दूध, दही, शहद, घी और शुद्ध जल से पंचामृत बनता है। इस मिश्रण में रोग निवारण के गुण होते हैं। अगली वस्तु है चंदन। चंदन शीतलता का प्रतीक है। इसकी सुगंध से मन के नकारात्मक विचार खत्म होते हैं। चंदन को देवी देवताओं की मूर्तियों के श्रृंगार में भी उपयोग किया जाता है। माथे पर चंदन लगाने से दिमागी शांति बनी रहती है। अगली वस्तु है अक्षत। चावल को अक्षत भी कहते हैं। भगवान को अक्षत अर्पित करने का अर्थ है कि हम अपने वैभव का उपयोग अपने लिए नहीं, बल्कि मानव की सेवा के लिए भी करेंगे। अगली वस्तु है फूल। देवी या देवता की मूर्ति के सामने फूल अर्पित किए जाते हैं। ये सुंदरता का एहसास जगाने के लिए है। इसका अर्थ है कि हम भीतर और बाहर से सुंदर बने। अगली वस्तु है प्रसाद। प्रसाद में मिठास मधुरता का प्रतीक है। फल, मेवा और मिठाई के साथ साथ पंचामृत भी चढ़ाया जाता है। माना जाता है कि इससे घर में बरकत बनी रहती है। अधिकांश घरों में देवी देवताओं के लिए एक अलग स्थान होता है। कुछ घरों में छोटे छोटे मंदिर बनवाए जाते हैं। नियमित रूप से घर के मंदिर में पूजन करने से चमत्कारी रूप से शुभ फल प्राप्त होते हैं। वातावरण पवित्र बना रहता है, जिससे महालक्ष्मी सहित सभी दैवीय शक्तियाँ घर पर अपनी कृपा बनाए रखती हैं। लेकिन हम जानकारी के अभाव में मंदिर में कुछ ऐसी गलतियाँ कर देते हैं जो कि अशुभ हैं। आज हम आपको इस वीडियो में आगे कुछ ऐसी ही गलतियों के बारे में बताने वाले हैं जो कि घर के मंदिरों में नहीं की जानी चाहिए। घर में मंदिर में सभी श्री गणेश की मूर्ति तो रखते हैं, लेकिन पूजा घर में कभी भी गणेश जी की तीन प्रतिमाएँ नहीं होनी चाहिए। कहा जाता है कि ऐसा होना सही नहीं है।
आप अपने घर में मंदिर में पूजा करने के लिए शंख तो रखते ही होंगे, लेकिन कभी आपके घर में दो शंख तो नहीं है, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। अगर मंदिर में दो शंख है तो आप उनमें से एक शंख हटा दें। पूजन करते वक्त इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि पूजा के बीच में दीपक बुझना नहीं चाहिए। ऐसा होने पर पूजा का पूर्ण फल प्राप्त नहीं हो पाता है। घर में जिस स्थान पर मंदिर है, वहाँ चमड़े से बनी चीजें, जूते चप्पल नहीं ले जाना चाहिए। मंदिर में मृतकों और पूर्वजों के चित्र भी नहीं लगाना चाहिए। पूर्वजों के चित्र लगाने के लिए दक्षिण दिशा सही रहती है। घर में दक्षिण दिशा की दीवार पर मृतकों के चित्र लगाए जा सकते हैं, लेकिन मंदिर में नहीं रखना चाहिए। देवी देवताओं को हार, फूल, पत्तियाँ आदि कभी भी बिना धोए अर्पित ना करें। ये चीजें अर्पित करने से पहले एक बार साफ पानी से अवश्य धो लेना चाहिए। घर में पूजन स्थल के ऊपर कोई कबाड़ या भारी चीज ना रखें। भगवान का मंदिर ऊपर से खाली होना चाहिए, साथ ही मंदिर पर गुंबद होना चाहिए। पूजन में कभी भी खंडित दीपक नहीं जलाना चाहिए। धार्मिक कार्यों में खंडित सामग्री शुभ नहीं मानी जाती है। घी के दीपक के लिए रुई की सफेद बत्ती उपयोग की जानी चाहिए, जबकि तेल के दीपक के लिए लाल धागे की बत्ती श्रेष्ठ बताई गई है। यूँ तो कहते हैं कि ईश्वर को प्रसन्न करने के लिए मन में सच्ची भक्ति होनी चाहिए, फिर भी हमारा मन कई बार पूजा पाठ के सही या गलत विधि विधानों में उलझ जाता है। ऐसे में आपकी उलझनों को कुछ हद तक दूर कर सकते हैं ये कुछ आसान से सुझाव। भूल कर भी आप भगवान विष्णु को चावल, गणेश जी को तुलसी, देवी को दुर्वा और सूर्य को बिल्व पत्र ना चढ़ाएँ। शिव जी को बिल्व पत्र यानी कि बेल पत्र, विष्णु जी को तुलसी, गणेश जी को हरी दुर्वा, सूर्य भगवान को लाल कनेर के फूल और माँ दुर्गा को लौंग व लाल फूल बेहद प्रिय होते हैं। पूजा में दीपक सही जगह रखना चाहिए। घी का दीपक हमेशा दाईं तरफ और तेल का दीपक हमेशा बाईं ओर होना चाहिए। जल पात्र, घंटा, धूपदानी जैसी चीजें हमेशा बाईं तरफ रखनी चाहिए। दोस्तों, भगवान को स्नान कराने के बाद चंदन टीका करते हैं। इस दौरान ध्यान रखें कि देवी देवताओं को हमेशा अनामिका, यानी कि आप अगर अपनी हथेली में अंगूठे की ओर से गिनेंगे तो अंगूठे को छोड़ करके आपके हथेली में दोस्तों चार उंगलियाँ हैं, तो आप अपनी हथेली में अंगूठे की ओर से गिनिए तो जो तीसरी उंगली है वो आपकी अनामिका उंगली है, जिसे अंग्रेजी में रिंग फिंगर भी कहा जाता है। तो आप देवी देवताओं को हमेशा अनामिका उंगली से ही तिलक या सिंदूर लगाएँ।
गणेश जी, हनुमान जी, दुर्गा माता या किसी भी मूर्ति से सिंदूर लेकर माथे पर नहीं लगाना चाहिए। अगर आप किसी उपाय या टोटके के कारण ऐसा कर भी रहे हैं तो ऐसे में आप उनसे पहले अनुमति लें। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमें फेसबुक पेज पर फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम जल्द से जल्द आपके सभी प्रश्नों का उत्तर देंगे। अगर किसी कारण देर सबेर हो भी जाती है तो धैर्य रखें, देर सबेर ही सही हम आपको आपके प्रश्नों का उत्तर ज़रूर देंगे। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे। जय माता दी।